तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung के मोबाइल में कुछ ऐसे गैजेट्स बताने वाला हूं जिसको यूज़ करके आप बहुत अच्छे से मोबाइल को ऑपरेट कर पाएंगे, वो भी वन हैंड से, एक हाथ से आप उसको अच्छे से ऑपरेट कर पाएंगे। दोनों अगर आप लेफ्ट हैंड से चलाना चाहते हैं तो लेफ्ट हैंड पे आप उसको गैजेट्स को अच्छे से मॉडिफाई कर सकते हैं, जो भी आप चाहते हैं वहाँ पर लिस्ट को ऐड कर सकते हैं। चाहे तो राइट हैंड पर भी आप यही सब चीज़ कर सकते हैं। दोस्तों क्या है ये गैजेट्स, कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ आपको मिलने वाला है, एक एक चीज़ बताऊंगा दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको नए गैजेट्स के बारे में बताने वाला हूँ। पहले मैं आपको बताया था यूजेस। आप देखेंगे मैं यहाँ से अगर स्वाइप अप कर रहा हूँ तो नीचे की तरफ स्वाइप करूँगा तो आप देख रहे हैं ये पूरी मेरी रिसेंट की लिस्ट खुल गई, जो भी मैंने ऐप खोल के रखी है। और मैं किसी भी ऐप पे क्लिक करूँगा तो वो ओपन हो जाएगी। और यहाँ से मैं करूँगा तो आप देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड से मैंने क्विक नीचे करा तो यहाँ पर मेरा क्विक पैनल खुल गया है। और उसको ऊपर की तरफ करूँगा तो रिसेंटली विंडो यहाँ पर खुल गई है और यहाँ से बैक भी हो रहा है। और ये सब चीज़ें कैसे आएंगे, कैसे आप इनको मॉडिफाई करेंगे, कहाँ ये गैजेट मिलने वाला है, आप देख रहे हैं। मैं यहाँ से उसको ऊपर की तरफ स्वाइप करूँगा तो मेरा मोबाइल यहाँ से लॉक हो जा रहा है, मतलब स्क्रीन ऑफ हो रही है। तो ये सब गैजेट्स कहाँ हैं, कैसे यूज़ करना है, कहाँ मिलने वाला है, तो उसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या है, अपने गैलेक्सी स्टोर में या आपको जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में। यहाँ जाने के बाद आपको ऊपर सर्च मारना है one hand operation, आपको सबसे ऊपर मिल जाएगा one hand operation by Samsung electronics लिखा भी हुआ है, Samsung की तरफ से इसको बनाया गया है और कुछ रिसेंटली अपडेट करे गए थे फरवरी में। तो इसको कर लेना है आपको डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद इसको कर लेना है आपको ओपन। ओपन करने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, आपको कर लेना है इसको ऑन। पहले तो मैं यहाँ कर लेता हूँ उसके स्क्रीन का ब्राइटनेस चेंज ताकि आपको सही क्लियर दिखाई दे। तो उसको मैं कर लेता हूँ वाइट स्क्रीन पे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये हो गया है ऑन। यहाँ से आपको कर लेना है ऊपर से ऑन की तरफ। यहाँ देख सकते हैं add gestures handle to left and right side to screen your control your phone easily with one hand. आपको जैसा कि मैंने बताया एक हाथ से आपको मोबाइल कंट्रोल करने के लिए इस गैजेट को लॉन्च किया गया है, या बोल सकते हैं इसको गैजेट को बाहर निकाला गया है ताकि आप एक हैंड से अपना वन हैंड से मोबाइल को यूज़ कर सके। तो सबसे पहले आपको ऊपर मिल रहा है लेफ्ट हैंड के लिए, तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड को मॉडिफाई कर लेते हैं। अगर आप लेफ्ट हैंड यूज़र हैं तो आप लेफ्ट हैंड को कर सकते हैं, चाहे तो आप राइट हैंड दोनों को चाहे तो दोनों को भी कर सकते हैं। तो पहले लेफ्ट पे चल लेते हैं। बाय डिफाइंड आपको लेफ्ट में आपको देख रहे हैं यू क्या बोलते हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पर बैक। अगर आप स्ट्रेट की तरफ बैक करेंगे, स्ट्रेट की तरफ अगर आप स्वैप करेंगे तो आपको बैक का ऑप्शन मिल रहा है। तो ये वाला बाय डिफ़ॉल्ट बैक होता है। अगर आप चाहते हैं इसको भी मॉडिफाई करना तो ये भी मॉडिफाई कर सकते हैं। और डाइक्लोन अप, मतलब आप जैसे यहाँ से स्वैप करके इसको ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो वो होता है डाइक्लोन अप, जो कि मैंने यहाँ पर रिसेंट की कर दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर कोई सी भी ऐप डाल सकते हैं, मेन्यू की, सर्च इन ऐप, आपको दिख रहा हो कितनी सारी चीज़ें दी हुई हैं, जो भी आप चाहें यहाँ पर डाल सकते हैं। चाहे जैसे मैंने यहाँ डाल दिया नोटिफिकेशन पैनल। अब मैं लेफ्ट हैंड साइड से ऊपर की तरफ स्वैप करूंगा डायगोनल में, आप देखेंगे नोटिफिकेशन पैनल नीचे आ गया है। तो ये ऐसे वर्क करता है।
उसके बाद नीचे देख रहे हैं मैंने यहाँ प्रीवियस ऐप का ऑप्शन डाल दिया है। प्रीवियस ऐप मतलब जैसे मैं इसको नीचे की तरफ स्वाइप करूँगा तो लास्ट जो मैंने ऐप खोली होगी वो उस ऐप पे चले जाएगा। आप देख रहे हैं जैसे ही मैं यहाँ पर नीचे कर रहा हूँ तो ये लास्ट ऐप में चले जा रहा है। तो ये ऐसे वर्क कर रहा है। ये सबसे पहले हो गया लेफ्ट। अगर आप ये नीचे चाहें तो लॉन्ग, मतलब आपने देखा होगा लॉन्ग स्वाइप, मतलब आप थोड़ी देर उसको प्रेस करके रखेंगे तो वहाँ भी आप डिफाइन कर सकते हैं अलग अलग। देख रहे हैं जैसे ये स्ट्रेट मैंने इसको थोड़ा यूँ करके रखूँगा तो यूँ वो गूगल क्रोम को खोल लेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा भी हुआ है ओपन स्ट्रेट में क्रोम खुल जाएगा। ऊपर से नोटिफिकेशन पैनल मैंने यहाँ भी कर दिया और इसको नीचे की तरफ करूँगा तो क्विक खुल जाएगा। अगर नॉर्मल करूँगा तो ये देख रहे हैं स्विच हो रही है मेरी ऐप। अगर इसको थोड़ी देर प्रेस करके रखूँगा मतलब लॉन्ग करूँगा तो यहाँ मेरा क्विक पैनल भी खुल रहा है। तो एक मैंने गैजेट्स में दो दो उसके लगा के रखे हुए हैं, दो उसके फीचर्स या बोल सकते हैं दो सेटिंग मैंने इनेबल करके रखी है लॉन्ग स्विच के अंदर। ठीक है, आपको ये दिख रहा होगा। इसका जो साइज़ है आप देख रहे हैं साइड में जो ब्लू स्क्रीन आपको दिख रही है ये इसका गैजेट्स का साइज़ है। आप चाहें तो यहाँ से उसको कम भी कर सकते हैं, चाहें तो बढ़ा भी सकते हैं। ये इसका जितना ज़्यादा बड़ा होगा उतना ज़्यादा ईजिली वर्क करेगा पोर्शन। ये तो हो गया नॉर्मल लेफ्ट। अब यही की यही चीज़ आप राइट हैंड के लिए भी कर सकते हैं। जैसे राइट हैंड के लिए मैंने स्वाइप स्ट्रेट लेफ्ट करेंगे तो बैक हो जाएगा, डायगोनल ऊपर करेंगे तो रिसेंट की विंडो आ जाएगी, जैसा मैंने आपको पहले भी दिखाया था। ये ऊपर करेंगे तो रिसेंट मतलब रिसेंट वाला पेज खुल गया है। नीचे की तरफ करेंगे तो ये सबसे अच्छा फीचर लगा है जो मुझे, ये टास्क वाला टास्क फीचर। यहाँ पर आपको सारे टास्क खुल जाएंगे जो भी आपने ऐप रिसेंट में जो यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे ना, ये सारी ऐप्स आपको यहाँ सिंपल आपको यहाँ पर मिल जाएगी लिस्ट के वाइज। आपको जो सी भी लिस्ट उसको खोलना है उस पर क्लिक कर देंगे तो आप वहाँ पर डायरेक्ट ईजिली वहाँ पहुँच जाएंगे। तो ये ऐसे होता है टास्क फीचर, जो सबसे अच्छा फीचर लगा मुझे टास्क फीचर। मैंने इस पर लॉन्ग स्वाइप नहीं लगाया हुआ। अगर आप चाहते हैं इस पर भी लॉन्ग स्वाइप पे कुछ नए फीचर ऐड करना तो आप यहाँ लॉन्ग स्वाइप पे क्लिक करेंगे, वहाँ भी एडिट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन और मिल रहा है आपको ऊपर की तरफ। यहाँ पर जो पोर्शन से आप यहाँ से करेंगे उसके लिए अलग गैजेट सेट होगा और जो ऊपर से करेंगे इसके लिए अलग गैजेट सेट होगा। मतलब आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक और नीचे ऑप्शन मिल रहा है left hand and right hand. आपको दिख रहा होगा ये ऊपर मैंने लेफ्ट हैंड पे सबसे ऊपर अगर स्ट्रेट करूंगा तो ये स्क्रीन ऑफ हो जाएगी। आप देखिएगा यहाँ से मैं ऊपर से करूँगा, एक मिनट, ये यहाँ से मैंने करा स्क्रीन ऑफ हो गई। आप ये ऊपर की तरफ जो स्वाइप अप है ये अलग सेट कर सकते हैं, वहाँ पर आप अलग के लिए जैसे मैंने यहाँ पर सेट कर रखा है वर्चुअल टच पैड। अगर मैं डायगोनल ऊपर करूँगा तो वर्चुअल टच पैड ये आ चुका है। ये टच पैड आपको दिख रहा होगा। यहाँ से मैं कहीं से भी इसको यूज़ कर सकता हूँ टच पैड को। ये उसके लिए हो गया। नीचे की तरफ करूँगा तो ये स्क्रीनशॉट ले लेगा, आप देख सकते हैं। तो ये ऐसे वर्क करता है। ऊपर भी सेट कर सकते, सेम यही की ये चीज़ आप राइट वाले में भी सेट कर सकते हैं। जैसे राइट वाले में मैंने स्क्रीन ऑफ कर दिया है, ऊपर की तरफ करूँगा तो क्विक टूल खुल रहा है, यहाँ की तरफ करूँगा नीचे की तरफ ये स्क्रीनशॉट ले लेगा। तो ये ऐसे वर्क करते हैं गैजेट्स। दोनों तरफ आप ऊपर ऊपर अलग स्क्रीन दोनों यूज़ कर सकते हैं, ऊपर पे अलग नीचे पे अलग, दोनों पे गैजेट सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ आपको टच के लिए दिया गया है तो वो अभी काम का अपने टच सिक्योरिटी के लिए।
टच जो कि मैंने बताया उसके विद आप देख रहे हैं कम हो जाएगी, यहाँ से मैं कम करूँगा तो उसकी विद कम होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, यहाँ से फुल पे करेगी। यहाँ आप चाहते हैं कि जैसे ही स्वाइप होगा वहाँ वाइब्रेट ना हो तो आप इसकी वाइब्रेट भी कम कर सकते हैं, या ज़्यादा वाइब्रेट चाहते हैं तो ज़्यादा वाइब्रेट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आएंगे आप एडवांस सेटिंग
ऐप एक्सटेंशन में दोस्तों अगर आप वहाँ पर कोई भी ऐप को सिलेक्ट करेंगे तो उस ऐप में आपका गैजेट्स वर्क नहीं करेंगे, इसलिए दिया गया है। अगर आपने कोई गेम खेल रहे हैं, आप चाहते हैं उसमें आपके गैजेट्स वर्क ना करें तो ये इसलिए दिया गया है।
हैं, ऐप एनिमेशन में चाहेंगे जो एरो है वो चेंज हो जाएगा। जैसे एरो है अभी आप देखेंगे जो एरो अब चेंज हो चुका है, पहले कैसा एरो आ रहा था, ये एरो का ना जैसे पहले मैंने करा था एरो 1 पे सेट कर रखा था, आप देखिएगा अब एरो कैसा आता है, ये एरो अलग आ रहा है। अब इसके बाद इस वाले पे देखेंगे 2 पे, उस पर अलग आएगा। तो आप यहाँ से एरो का पार्टीशन चेंज कर सकते हैं। ये पहले बाय डिफ़ॉल्ट कर्व लाइन रहती है जो कि मैंने चेंज कर दी थी। उसके बाद नीचे शो नोटिफिकेशन वाला पैनल पे शो नोटिफिकेशन पर अगर जैसे आप इसको इनेबल कर देंगे तो यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन दिखती रहेगी आपको कि आपने वन हैंड गैजेट को यूज़ कर रहे हैं, ये आपको दिख रहा होगा। अगर नहीं चाहते हैं तो आप उसको ऑफ कर सकते हैं वहाँ से, तो यहाँ से हटा सकते हैं। कीबोर्ड के लिए सबसे अच्छा, अगर आप इसको इनेबल करके रखेंगे जब कीबोर्ड खुलेगा तो भी आपका गैजेट अच्छे से वर्क होगा। Hide on lock screen, lock screen पे काम नहीं करेगा। Hide in quick panel, quick panel पे भी काम नहीं करेगा। और लैंडस्केप मोड पे भी अच्छे से वर्क करेगा। तो इसलिए हो गया। गैजेट सेटिंग में जाएंगे तो नॉर्मल सेटिंग जो कि मैंने बताया वही मिल जाएगी। यहाँ पर अगर आप चाहते हैं थोड़ा बहुत एंगल इसका मॉडिफाई करना तो अपने हिसाब से आप थोड़ा एंगल भी इसकी मॉडिफाई कर सकते हैं कि अप में कैसा जाए, डाउन में भी कैसा जाए, तो अपने हिसाब से इसको मॉडिफाई कर सकते हैं आप। तो ये आप दोनों तरफ से सेट कर सकते हैं, लेफ्ट एंड राइट के लिए भी दोनों के आपको जो भी एंगल ऐड करना है दोनों तरफ से आप एंगल को चेंज कर सकते हैं। उसकी तरफ बाहर की तरफ आएंगे दोस्तों, यहाँ पर सबसे मेन चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। अब इसमें आपको क्या क्या फीचर्स आप कर सकते हैं। लाइक डाइक्लोन अब में मैंने रिसेंटली अप चेंज कर रखा है। आप यहाँ पर चाहें तो मेन्यू किक भी कर सकते हैं, सर्च पिन बार भी डाल सकते हैं, वॉल्यूम अप की डाल सकते हैं। अगर आप गाने सुनना चाहते हैं या ऐप कोई डालना चाहते हैं, लाइक आपने यहाँ पर सेट कर दिया ऐप स्क्रीन, अब जैसे ही आप इसको डाइक्लोन ऊपर करेंगे तो ये ऐप स्क्रीन मतलब ये ऐप वाला पेज आ जाएगा। आप यहाँ चाह रहे हैं कि और कुछ डालना, कोई ऐसी चीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है और बार बार आपको ऑप्शन में नहीं जाना हो, तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। लाइक आप उनको, तो उसको मैं दूसरा डाल देता हूँ। यहाँ पर आप कोई दूसरी स्क्रीन डाल देता हूँ जो आप चाहें। यहाँ पर और बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं आपको। फ्लोटिंग नेविगेशन की चाहते हैं वो खुल जाए, असिस्टेंट ऐप खुल जाए, लाइक गूगल असिस्टेंट खुल जाए। आप उसको थोड़ा ऊपर करके रखेंगे तो गूगल असिस्टेंट खुल जाएगा। आप देख सकते हैं ये मैंने ऊपर करा, ये नीचे गूगल असिस्टेंट खुल चुका है। तो ये आप यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आप यूज़ करेंगे तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है। इसको नीचे की तरफ आएंगे, क्विक टूल मैंने बता ही दिया। क्विक टूल्स में आपको क्या क्या मिलेगा, मैं क्विक टूल्स यूज़ करके बता दूँ आपको क्विक टूल में क्या क्या मिलेगा।
जैसे ही मैं यहाँ से इसको क्विक टूल में लूँगा, एक मिनट, मैंने उसको लॉन्ग पे सेट करा हुआ था, जैसे ही मैं यहाँ से इसको लॉन्ग में लूँगा क्विक टूल में आपको यहाँ पर ब्राइटनेस के लिए ऑप्शन, सॉरी इस वॉल्यूम के लिए मिल रहा है। आप चाहे यहाँ से ब्राइटनेस भी सेंड कर सकते हैं वन हैंड के थ्रू। यहाँ से अगर आप कुछ प्ले करना चाहें तो प्ले भी कर सकते हैं, उसको अप डाउन नेक्स्ट भी कर सकते हैं। वाईफाई अगर ऑन करना चाहे तो यहीं से आप वाईफाई ऑन कर सकते हैं। मोबाइल वाइब्रेट करना हो या जो भी आपको यूज़ करना है वो कर सकते हैं। ब्लूटूथ, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलने वाली। लॉक भी करना हो तो यहाँ से इसको लॉक भी कर सकते हैं। तो बहुत सारे उसमें ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको डेफिनेटली मज़ा आएगा। तो दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगी मेरी वीडियो, कैसे आप यूज़ कर पा रहे हैं। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है इसको यूज़ करने में तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। सिंपली आपको कुछ नहीं करना है। सबसे अच्छा फीचर मुझे ये वाला लगा है जो इसका ये ऐप लिस्ट वाला। अगर आप चाहते हैं कोई ऐप लिस्ट आपको नहीं पसंद आ रही है या फिर आपको पूरी क्लोज़ करना है तो सिंपली आप इस पर क्लोज़ कर देंगे तो पूरी बैकग्राउंड में जितनी भी ऐप खुली होंगी सब बंद हो जाएगी। इसमें वही आपको ऑप्शन मिलने वाला है। लोग आपको यहाँ पर रिसेंट के लिए, जैसे अपन रिसेंट विंडो खोलते हैं, यहाँ पर आप क्लिक करते हैं, जो भी आपको ये ऑप्शन मिलते हैं ना, सेम ऑप्शन आपको यही मिलने वाले हैं। मतलब ये रिसेंट की तरह है, बस आपको लिस्ट वाइज मिल रही है। जो भी चीज़ आपको खोलना है सिंपली आपको ऊपर नीचे जिस पे भी आपने गैजेट में उसको सेट करा है उसको करना है और उस पर क्लिक कर देंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट वो ऑटोमेटिक वहाँ पर ओपन हो जाएगी, जो कि बहुत अच्छे फीचर लगा दोस्तों। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर आप मुझे कुछ बताना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं दोस्तों तो मुझे कमेंट करना ना भूलें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें, ताकि मैं आगे और मोटिवेट हूँ और अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए और बनाता रहूँ दोस्तों। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।